नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्ची कैरी का मज़ेदार वाला अचार। अगर आप वो टुकड़े वाले कच्ची कैरी का अचार खाकर थोड़ा सा आपको ऐसा लग रहा है कि बोर हो गए हैं, आपको मज़ा नहीं आ रहा है वो कच्ची कैरी का अचार खाने में, तो आप ये बना सकते हैं। ये अचार की खास बात ये है कि आप इसे लंबे समय तक रख सकते हैं और ये चावल, रोटी, पराठे, दाल चावल सभी के साथ बहुत मज़ेदार लगता है। देखो, उसके लिए 500 ग्राम एकदम बढ़िया वाली कच्ची कैरी लेना, पानी से इसे अच्छे से धोकर साफ़ कपड़े से पोंछ लेना, ऊपर का छिलका निकाल कर इसे आपको कद्दूकस करना है, यानी कि ग्रेट करना है। तो यहाँ पर ना ये जो कच्ची कैरी का अचार है ना बहुत ही सिंपल है, मतलब छोटे से छोटा भी इसे बना सकता है। सच बता रही हूँ, जब भी आपका कुछ मज़ेदार खाने का मन कर रहा है तो फ्रिज में से ये बढ़िया सा अचार निकाल लो और रोटी के साथ भी खा लोगे ना तो मज़ा आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो ये गुठली को हटा लेना और इसी तरह से मैंने सारी कच्ची कैरी को कद्दूकस कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दी, इसमें तेल वगैरह कुछ नहीं डालना है। सबसे पहले मैंने इसके अंदर डाल दिया आधी चम्मच काली सरसों यानी कि राई और आधी चम्मच जीरा, आधी चम्मच इसके अंदर मैंने मेथी दाना डाल दिए और इन तीनों को हम बिल्कुल लो फ्लेम पर, बिल्कुल धीमी आंच पर लगभग दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे। तो यहाँ पर इसे ना भून लेना, ड्राई रोस्ट ही करना है और इसे आपको डायरेक्ट ही मिक्सर में डाल देना है। अगर तेज़ आंच पर भूनोगे तो ये तीनों चीज़ें फटाफट से जल जाएगी और आपका अचार का स्वाद बिगड़ जाएगा, इसलिए धीमी आंच पर ही भूनना। इसे मिक्सर में डालकर पीस लेना है। देखिए एक पाउडर बनकर तैयार है। अब वही कढ़ाई में मैंने डाल दिया है तेल, मैंने इसके अंदर आधा कप तेल डाला है। जैसे ही गर्म हो जाए ना तो आधी चम्मच राई, आधी चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग। इसी के साथ इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो सूखी लाल मिर्च और ये जो हमने कच्ची कैरी को कद्दूकस करके रखा था ना, ये डाल दीजिए और बस इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है और लगभग तीन से चार मिनट तक ऐसे ही पकाना है। तो देखिए इस तरह से पकाने के बाद नमक स्वाद के अनुसार, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अच्छे से मिलाते हुए इसे और पकाएँ। अब देखो जब ये बन रहा है ना तो आपको ऐसा ही लग रहेगा कि ये एक सब्जी है, पर ये सब्जी नहीं है, ये अचार ही है, क्योंकि इसके अंदर देखिए वो सरसों का तेल भी नहीं डाला है तो आपको ज़्यादा ऐसा लगेगा, पर ऐसा नहीं है, ये अचार ही है। अब जो हमने वो तीनों चीज़ों को पीस के रखा था ना, वो पाउडर इसके अंदर डाल दें। लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से पकाना है लगभग चार से पाँच मिनट के लिए। देखिए इस तरह से हो गया। अब इसके अंदर मैं डाल रही आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे ना अच्छा कलर आएगा, पर अगर आपको नहीं डालना है ना तो मत डालना, ये टोटली ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। अच्छे से इसे मिलाते जाइए और इसे लगभग और दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। सच बता रही हूँ, ये अचार खाने में इतना मज़ेदार लगता है ना, मतलब मैं इसकी जितनी तारीफ़ करूँ ना उतनी कम है। तो यहाँ पर देखो मैं अच्छे से इसे मिक्स करती जा रही हूँ और ये अचार बनकर तैयार है। अब ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है तो इसे हम बाहर ही ठंडा कर लेंगे, बाहर रख कर ही। उसके बाद आप देखिए इस तरह से एक जार में भर दीजिए, कांच के जार में। वो बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए, एकदम सूखा होना चाहिए। गर्म पानी से इसे अच्छे से धोकर साफ़ कपड़े से पोंछ लेना, उसके बाद ये अचार डालना और फ्रिज में रख देना। काफ़ी लंबे समय तक चलेगा। इसे चावल, रोटी, पराठे, दाल चावल, खिचड़ी सभी के साथ ये बहुत अच्छा लगता है। तो ट्राई करना और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.